तो भाई हमारी पॉडकास्ट में बोली हुई दोनों बातें फाइनली जनाब और मैडम ने मान ली है। एक तो बच्चे को टू पीस वाले कपड़े पहनाए जाएं कम से कम और उनको जूते वगैरह पहनाए जाएं, और वो <laughs> पहना दिए हैं बाकायदा, माशाल्लाह वो अच्छा लग रहा है भाई। अच्छा, अगर अच्छी तरह से रखेंगे तो डेफिनेटली अच्छा ही लगेगा ना उसको। क्या उसको एक डेढ़ दो महीने के बच्चे के बराबर के वो फुल फुल कपड़े पूरे के पूरे पहना देती हैं, उसमें से हगीज़ भी ढंग से दिखता रहता है, अजीब सा कपड़े पहना देती हैं। अच्छे कपड़े पहनाइए, पैसों की कमी नहीं है तो। और दूसरा कि ये हमने बोला था कि जाएँ और डेली की डेली अम्मी का चेक करें कि आज कितने कदम चले हैं और आज कितना आ रहा है। तो भाई दोनों चीज़ें मान ली गई हैं। तो अब ये तो क्या कह सकते हैं कि ये पॉडकास्ट सुन रहे हैं या नहीं सुन रहे हैं, बट एटलीस्ट जो दो अच्छे कामों के लिए हमने बोला था वो दोनों अच्छे काम हो गए और हमें क्या चाहिए। Hi friends, welcome back to my channel. Channel में न्यू है तो चैनल को subscribe कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन प्रेस कर दे, जिससे कि हमारे आने वाली video की नोटिफिकेशन आपको पहले मिल जाए। और टाइटल क्या डाला है जनाब ने, अब्बा। वो लिटरली बच्चे ने क्या बोला है वो इन्हें खुद भी ढंग से नहीं पता होगा, लेकिन भाई साहब बच्चे के साथ क्या क्या कोतंगे करते हैं ये लोग। और वो लाकर दिखा रहे हैं जनाब टू पॉइंट ओ के, लो देखो अम्मी की घड़ी में इतने हो गए, चार हज़ार स्टेप्स हो भी गए। कहते हैं अच्छा आज दिन के इतने कैसे हो गए? कहते हैं सुबह ही हमने बांध ली थी नहाने के बाद और उसके बाद हमने ये किया, हमने वो किया। अच्छा भाई, बैठे बैठे अम्मी ने आपने सारे काम करे और बैठे बैठे आपके इतने स्टेप हो गए, ये कैसे? अभी तो आप घूमने भी नहीं गए, दिन के पौने दो ही बज रहे हैं, तो इतने जल्दी कैसे पूरे हो गए? घड़ी में हमने टाइम देख लिया था, पौने दो बजे थे जब जनाब नीचे बैठे हुए थे, वो घड़ी में दिखा रहे थे तो घड़ी में भी एक चालीस हो रहा था, और जो इनके घर में वॉल घड़ी लग रही है उसमें भी लगभग पौने दो का टाइम हो रहा था। तो इतनी जल्दी अभी आधा दिन गुजरा है और अम्मी के चार हज़ार घंटे भी, चार हज़ार स्टेप्स भी हो गए। वाह अम्मी, आपने तो कमाल कर दिया भाई, तारीफ भी सुनने को मिल गई बेटे से। लेकिन असलियत क्या है वो भी तो बताइए, ऐसे कैसे हो गए? जितना इनके पीछे पड़े हुए हैं, कहीं ऐसे तो नहीं कि जो हमारे subscriber कह रहे थे वो सही बात हो कि इन्होंने इनका लिपोसक्शन वाला कुछ कराया हो, वेट रिड्यूस वाला, और उसके लिए ये दिखाया जा रहा हो जानबूझ के पीछे पड़ के, जिससे कि जब रिजल्ट मिले तो लोगों को लगे कि अम्मी ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है और बहुत ज़्यादा अम्मी से डाइट करवाई गई है और अम्मी को बहुत ज़्यादा वॉक करवाया गया है। चलिए भाई जो भी है, अगर ये वाला भी करवाया गया है तो कोई बात नहीं, अच्छा और बेहतरी के लिए करवाया गया है, क्योंकि इतने डायबिटीज़ और इन सब चीज़ों के लिए प्री भी डायबिटीज़ हो गया या बॉर्डर लाइन पर हो गया, उसके साथ साथ वेट जो है वो बहुत बड़ी प्रॉब्लमेटिक चीज़ है। हाँ, लेकिन देखने वाली बात यह है कि ये चालू अपी के आने तक कब तक मेंटेन रहता है, या आते के साथ ही ढाक के तीन पात करने वाली है वो। जैसे हमने पहले भी कहा है कि जब जब चालू यहाँ नहीं होती ना तब तक भाई इंटरफेयर भी करते हैं, कहते भी हैं, अपनी बात भी मनवाते हैं और बच्चों को स्ट्रिक्ट कर देते हैं कि नहीं आवा के लिए आपको ये करना है और ये करना है और आवा से ये करवाना है और ये करवाना है। लेकिन जैसे ही चालू अपी आ जाती है ना, भाई साहब भाई हाथ झाड़ के बैठ जाता है, करो तुम्हें जो करना है, इस तरह से। बड़ी खुशी खुशी अम्मी बता रही हैं कल हमने इतने कर लिए थे, हम बड़ी इंतज़ार करते रहे थे, बारह बज गए थे कि शानू आएंगे, हम उनको दिखाएंगे कि हमने इतने स्टेप कर लिए थे, कल तुम बारह बजे लेट आए थे। मतलब समझ गए ना, बच्चों को लेकर जो गए हैं तो जनाब ने वो क्लिपिंग बाद में डाली है यहाँ पर कि क्या किया, बच्चों को कहाँ से लेकर गए, क्या क्या कराया उनको, वो जो सारा करना था, जो कि हमने कहा था कि चालू नहीं थी तो इनके पास बहुत सारी चीज़ें थी करने के लिए, बच्चों के साथ मिलकर ये बहुत सारा कंटेंट निकाल सकते थे और बहुत सारा कंटेंट शूट कर सकते थे।
और इतने व्लॉग जाते हैं इनके पर डे एक व्लॉग जा सकता था। और वो जो बाजा खाला है ना, थोड़ा सा हंस कम रही है लेकिन फिर भी स्माइलिंग फेस के साथ कह रही है पूरा खाना उठा के रखा, ये रखा, वो रखा। भाई देखो थोड़ा बहुत कहीं ना कहीं इस बात का तो डर है कि भाई मेरा बेटा चेक करेगा, अगर उसने घड़ी दी है तो वो कहीं ना कहीं, और वो डर भी रही थी तो चलो भाई इसी चीज़ के लिए सही, बेटे की केयर के लिए सही, बेटे के डर से ही, किसी भी तरह से एटलीस्ट वो हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ जा तो रही हैं, जिससे कि उनको ही फ़ायदा होने वाला है आने वाले टाइम में। ले दे के सिर्फ एक ही बात रह गया है, वो तो तुम शाम को पैदा हुए थे, ये सुबह में पैदा हुआ तो तुम शाम को छः बजे हुए थे, वो वो हुआ तो बैठ कर कहते हैं कि अब मेरा बर्थडे आने वाला है, और मतलब छोटे बच्चों की तरह से मतलब एक्साइटमेंट। भाई साहब बाप बन चुके हो तो अब जो है ना, पहले ही तो आप तो बाप बन चुके थे, मैंने पापा का फ़र्ज़ निभाया है, मैंने ये निभाया। तो जब इस तरह के बाप बन जाते हैं ना, तब भी, भी लोग अपने बारे में ना सोचकर फैमिली के बारे में सोचते हैं, जैसे कि एक जिम्मेदार बाप करते हैं ना, जिम्मेदारी उठाते हैं। पर नहीं, तुम्हें तो मैडम भी मैन चाइल्ड की तरह से जो है यूज़ करती हैं और बातें करती हैं, तो ट्रीट करती हैं एक्चुअली कि नहीं सब कुछ जो है तुम्हें बेड पर देना, सब कुछ करके देना, सब कुछ तुम्हारे लिए करना, पैम्पर करना, खुशी के लिए ये करना, तुम्हारी खुशी के लिए वो करना, बजाय इसके कि तुम करो। तो आप कह रहे हैं भाई पता नहीं क्या जनाब की अजीब सी बात है, मतलब जब बच्चा हुआ तो कह रहे अब मुझसे कोई फ्लर्ट नहीं कर पाएगा। रियली तुम्हें फ्लर्ट करने की ज़रूरत है? मतलब तुम्हें तुम्हारी बीवी जो है वो ख़ास पसंद नहीं है क्या जो फ्लर्ट करने की भी ज़रूरत है? क्योंकि तुमने तो लव मैरिज करी है और तुमने तो बहुत लंबे टाइम तक सोच समझ कर फैसला किया है। चलो वो मजाक की बात थी, लेकिन मजाक की बात भी थी तो क्यों आई मुंह पर निकल कर ऐसी बातें? तो तब निकलती है ना जब इंसान के दिल में होती हैं। हमने चालू को और फनी को तो नहीं देखा इस तरह की बातें करते हुए। देखा जाए तो एक्चुअली इस मामले में वो बिल्कुल अलग है और ना ही वो एक दूसरे के अलावा किसी और के बारे में भी बात करते हैं। ऐसे तो जनाब ने जब कह दिया कि जब बच्चा हो गया है तो मैं अब कि कोई मेरे से फ्लर्ट नहीं कर पाएगा, मेरा स्टेटस बदल गया है, पहले मैं मैरिड हो गया था, अब मेरी शादी वो के बाद अब जो है वो मैं पेरेंट बन गया हूँ, और अब कह रहे हैं कि मेरा बर्थडे भी ले गया, ये बाजी मार गया। अरे भाई साहब अपने बच्चे के लिए दुनिया दुनिया छोड़ो, मैं चलो एक फ़ादर की बात करती हूँ, एक पापा पता नहीं क्या क्या कर जाते हैं। मतलब एक फ़ादर जो है वो क्या क्या कर जाते हैं अपनी खुशी के लिए, वो एक तरफ रख देते हैं सब चीज़ों के लिए, लेकिन अपने बच्चों की खुशी के लिए वो सारी दुनिया पार कर जा सकते हैं, जो उनकी बस की है उससे ज़्यादा हाथ पैर मारते हैं। कहते हैं माँ का दर्जा बड़ा है, लेकिन अगर देखा जाए तो पिता का भी जो रोल है ना वो कोई कम नहीं है, इक्वल ही रोल है। बस वही वाली बात है ना कि हमारे इस्लाम में भी यही कह दिया है कि माँ के कदमों तले जन्नत है। क्यों? क्योंकि माँ जब बच्चे को जन्म देती है तो एक नया जन्म होता है, इस वजह से, क्योंकि वो उसको नौ महीने जो अपने पेट के अंदर रखती है, अपने अंदर समाती है, उसको फील करती है नाइन मंथ तक, इसलिए उसको माँ का दर्जा। और ये कहते हैं ना जब जिस टाइम डिलीवरी होती है तो एक माँ नया जन्म लेती है, इसलिए उसको माँ का दर्जा जो है पापा के देखे थोड़ा सा ज़्यादा है, उसकी कदमों तले जन्नत बताई है। लेकिन देखा जाए तो जो तपस्या है ना वो एक पापा की, एक फादर की भी कोई कम नहीं है। लेकिन ये तो भैया तपस्या वपस्या तो छोड़ो, ये तो अपने ही बेटे से कंपटीशन करने में आ गए हैं कि मुझे कोई गिफ्ट के देने के बारे में नहीं सोच रहा, इसके बारे में सोच रहे हैं, अब ये मेरा गिफ्ट बांटने आ गया। हद है यार, तुम सचमुच में बाप हो या बस अभी तक भी मैन चाइल्ड ही हो? हाँ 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 करके उसे पता नहीं कैसे खिलाते हैं, खिलाते हैं या डराते हैं।
भाई साहब वो माँ के अलावा किसी के पास नहीं जाता बच्चा, या फिर अपनी नानी के पास दिखाता है, या फिर एक परसेंट जो थोड़ा सा था और जो चला गया था इंटरेस्ट से, वो अपनी दादी के पास चला गया जब उन्होंने कहा आओ तो मैं चिया दिखाऊं। तो मतलब अपने <laughs> पापा के पास भी जाना पसंद नहीं करता बच्चा। अब तो इतने दिन हो गए घर पे रहते रहते, अभी तक भी बच्चे को जो है अपना नहीं पाई या बच्चा आपको अपना नहीं पाया, क्या चक्कर क्या है? टाइम कम देते हो या सिर्फ जब व्लॉगिंग करते हो तभी बच्चे को लेते हो, इसलिए बच्चा अभी तक भी आपको पहचान नहीं पा रहा है। और भाई बच्चों को रिसीव करने के लिए आए थे ये, फिर मैडम भी ऊपर से तैयार होकर आ गई हैं और बच्चों को लेकर जा रही हैं, जो कि इससे पहले तो आपने देख ही लिया था वो बग्गी में बैठना और ये सब कुछ एंड ऑल, ये सब कुछ चल रहा था। क्योंकि उस बच्ची को जो लड़की है सहर, उसको वो गिफ्ट दिलाने के लिए लेकर आए हैं, जो कि पाँच मिनट का एक चैलेंज दिया था। लेकिन भाई साहब क्या बच्ची की परवरिश है, क्या उसमें एटिकेट्स हैं, क्या उसमें संस्कार है, किस तरह से उसके सिंगल पेरेंट ने यानी कि उसके पापा ने उसको इतनी अच्छी परवरिश दी है कि ये जो है इतने सारे लोग मिलकर भी उन दोनों बच्चों को नहीं दे पाए हैं। और देखो कहीं ना कहीं मुझे ऐसा लगा कि बाकी सारे लोग जो है ना वो सब उसकी हेल्प कर रहे थे, लेकिन मुझे सारा कुछ थोड़ा सा ना एकदम अपसेट माइंड सी लगी थी। उसको ये तक भी छूट दे दी गई थी बच्ची को कि आप उठा लो, आपको जो पसंद आ रहा है वो उठा लो, अगर आपके साइज़ होंगे तो हम साइज़ बाद में बदल लेंगे। उसके पास पूरे पाँच मिनट थे, लेकिन दो मिनट कुछ सेकंड में वो बच्ची रुक गई। उसने कहा बस अब हो गया, हमें और नहीं चाहिए। My God, आज की डेट में ऐसे बच्चे देखो तो सही। और अब तुम देखो तुम्हारी परवरिश देख लो, हाय मुझे दे दो, हाय मुझे दे दो, चलो फिर मुझे दे, चलो फिर तो मुझे चाहिए था, मतलब वो हर चीज़ चाहिए। भाई साहब कैसे छीन लिया, मतलब चालू अपी को वो जो बैग छोटा सा कैरी बैग था या पाउच बैग था वो इतना पसंद था, वो अपने पास रखना चाहती थी, वो भी ले लिया लड़ झगड़ के और जिद करके छीन कर, और वो मना नहीं कर पाई कि चलो छोटी है फिर दुनिया मुझे कहेगी। वो पता नहीं कोरा ड्रामा था या सचमुच में उसने ले लिया या सचमुच में उसने दे दिया, बट जो भी हुआ कैमरे के सामने तो यही हुआ ना कि वो उसने जिद करके उससे ले लिया, जबकि उसकी माँ समझा रही थी कि नहीं ये चालू बड़े प्यार से लेकर आई है, तुम तुम्हें दूसरा ला देंगे। कह रही नहीं ये अच्छा लग रहा है, तुम और ले लेना अपने लिए, उसको पता है ना चालू के पास पैसा बहुत है। तो मतलब उनकी परवरिश देख लो और इस बच्ची की परवरिश देखो, उसको पूरा मौका दिया गया, लेकिन उसमें दो ढाई मिनट में वो लड़की रुक गई। उसके बाद भी डेढ़ मिनट उसने बिल्कुल कुछ नहीं किया। फिर भी ये कहा, सबने समझाया नहीं अभी टाइम है, ले लो बेटे ले लो। जब वो नहीं ले रही थी और आगे भी नहीं बढ़ी थी, तब जनाब ने ही आगे बढ़ के उसको एक दो चीज़ उठा कर दी कि नहीं ये ले लो ये ले लो। उसको देखो हविस नहीं है किसी भी चीज़ की, क्योंकि उसके पापा ने उसको इन सब चीज़ों पर सब्र करना और शुक्रिया अदा करना सिखाया है। और मुझे एक बात समझ में नहीं आई, जब ये तो चैलेंज इनके साथ करना था कि पाँच मिनट का, और बाकी के बच्चों को भी दिलाया कि जाओ तुम अपने लिए तो कुछ पसंद कर लो, तो भाई ये चक्कर क्या था भाई, तो फिर तो सबको ही ऐसे कर देना चाहिए था कि अपनी पसंद से दिलवा देना चाहिए था। तो फिर ये फंडा जो था ये क्या था, ये तो हमें समझ से परे था। या तो बाकी लोगों को एक एक ड्रेस दिलवाना चाहिए था और इसको ये मौका दिया गया भाई पाँच मिनट में जो हाथ लगे वो तुम ले लो, तो तो बात समझ में आई। लेकिन कई कई सारी ड्रेसेज आपने बाकी बच्चों को भी दिलवा दी, तो फिर क्या ही फ़र्क रह गया इस चैलेंज में और उन सब में। जब जनाब ने ये बोला कि अगर साइज़ नहीं मिला तो वो कैंसिल हो जाएगा, उस पर भी कितने स्माइल तरीके से एकदम ठंडे और बिल्कुल एकदम काम डाउन होकर उसने कहा हाँ कोई बात नहीं, अगर नहीं मिलेगा तो it's okay. ये है अच्छी परवरिश। एक नेक बाप ने एक नेक नीयत से अपने बच्चे को पाला है और उसको नेक तरबियत दी है। बाकी के बच्चे तो भाई साहब माशाअल्लाह ही कह लो। हालांकि जब उन्होंने कहा था कि मदद कर दो तो यहाँ पे पिज़्ज़ा मदद कर रही थी, लेकिन सारा को मैंने देखा कि कुछ थोड़ा सा ना उसका बिहेवियर जो था वो थोड़ा सा अजीब था। क्या मुझे ही अजीब लगा, क्या आपको भी अजीब लगा क्या उस टाइम पर? प्लीज़ कमेंट में बताइएगा। जैसे ऐसा लग रहा था कि जैसे वो चाहती थी कि ये अपॉर्चुनिटी मुझे भी मिले, तो मतलब वो चीज़ें दिखाई दे रही थी। जबकि पिज़्ज़ा को हमने अक्सर ये सारी चीज़ें करते हुए देखा है, लेकिन सारा इस टाइम पर ऐसे महसूस कर रही थी, वो मुझे ऐसा महसूस हुआ। क्या आपको भी महसूस हुआ? प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा, मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। और उसके बाद बच्चों को लेकर गए हैं खाने पीने के लिए, उसमें भी बच्चे नहीं जा रहे थे और ये कह रहे थे कि जैसे आपको सही लगे, मतलब उससे पूछा गया लड़की से तो उसने यही कहा जैसे आपको सही लगे। उसके बाद वो ले जाते हैं। और भाई साहब जहाँ पर वो लेकर जा रहे थे, कपड़े वगैरह सेलेक्ट कर रहे थे इधर उधर भाग भूग के, तो वहाँ शीशे के सामने बच्चे को खिला रहे थे। गंदा शीशा, अनहाइजीनिक तरीके से। कई बार तो ऐसा भी होता है कि लोग ना थूक थाक भी दे देते हैं, क्योंकि लोगों को तमीज़ तो होती नहीं है। बहुत सारे लोग पान बीड़ी का तुनका खाने वाले होते हैं, बहुत सारे ऐसे भी होते हैं, और चलो नहीं भी होते, चलो तो नहीं भी थूका होगा तो एटलीस्ट धूल मिट्टी ये सब चीज़ तो होती है ना, पोल्यूशन तो होता ही है ना। लेकिन बच्चा उसको मुंह लगा रहा है, चूम रहा है, उसको कह रहे हैं सेल्फ लव। अच्छा भाई, मतलब खुद तो हो ही अनहाइजीनिक, बच्चे को भी जो है ना उस जगह से नहीं हटा रहे, उसको नहीं क्लीन कर रहे। मतलब एक तरफ तो इतने महान बनते हो कि किसी को बच्चे को गोद में नहीं लेने देते हाइजीन मेंटेन करने के लिए या ये कहने के लिए कि नहीं हम अपने पास ही रखेंगे, और दूसरी तरफ उसको इस तरह से ऐसे छोड़ दिया कि वो चाहे शीशा चाटे या कुछ भी करे। गलत बात नहीं है, मतलब सेंस नाम की चीज़ ही नहीं है। और उस टाइम पे जब बच्चा थक गया है और वो कुछ बोल रहा है, तुम बुलाने की कोशिश कर रहे हो, ग्यारहवें महीने में लग गया है बच्चा, और उस दौरान भी अगर वो कुछ बोल रहा है तो तुम्हारे लिए जो है ना वो भाई इतनी बड़ी बात हो गई। इस टाइम पे तो बच्चा खूब बोलता है, बट ठीक है, वो थोड़ा कुछ भी जो भी चीज़ें हैं वो थोड़ा सा स्लो कर रहा है। बट उसने अब्बा बोला था, मुझे नहीं समझ में आता, लेकिन उसने धीरे से उसको कर दिया है कि पता नहीं वो अब्बा ही बोला था या अब्बा बोला था या बब्बा बोला था, क्या बोला था, और भाई खुश हो गए। तो पापा मत कहलवाना, अब्बा ही कहलवाना। अगर वो Ammi Hain तो तुम भी तो फिर अब्बा ही बने, जैसे वो सहर कहती है ना अपने पापा को अब्बा जी कहती है, ऐसे आप भी ना अब्बा कहलवाना, पापा मत कहलवाना, क्योंकि पापा तो इस्लाम में आया ही नहीं है। क्या आया है? Ammi आई हैं और अब्बा आया। अगर वो मम्मी नहीं बन सकती, वो Ammi बन सकती हैं, तो तुम भी फिर पापा मत कहलवाओ, अब्बा कहलवाओ। और वैसे भी बच्चे ने पहला शब्द अब्बा ही तो बोला है आपके अकॉर्डिंग। चालू अपी की तरह से अब जो है हमारी मैडम के भी हाथ कांपने लगे हैं क्या, ये घबराहट होने लगी है, जो वहाँ मतलब चाय गिरा दी, फ़ोन वहीं पे पड़ा हुआ है, चीज़ें उठा नहीं रही हैं, बचकानी हरकतें कर रही हैं, बच्ची बनने की कोशिश कर रही है, ये ना करूँ मैं, ये मुझसे हो नहीं, ये मुझसे वैसे हो गया वैसे हो गया। हद है भाई, गिर गया तो गिर गया, उसको तुरंत टिश्यू वगैरह डालकर उसको साफ़ कर देना चाहिए था, लेकिन खी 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 बिना वजह की भी हंसना। अगर काश ये सारे काम किसी और ने कर दिया तो अब तक मुंह बन चुका होता इनका, लेकिन खुद ने गिराया है तो बस अपने आप को लवी डवी दिखाना था ना, इनको क्यूट सा दिखाना था ना। अब देखो भाई, इनाम तो दिलाया गया था सहर को, क्योंकि सहर ने बहुत ही डिग्निटी के साथ वो जो पूरा टास्क था वो किया, छोड़ भी दिया, ये भी कहा नहीं ठीक है, और अप्रिशिएट भी किया, और thank you भी बोला।
है ना, और सारी चीज़ें, लेकिन उसको तो फुटवेयर दिलवा दिया गिफ्ट के तौर पे। तो भाई इतने सारे फुटवेयर हैं, तुम्हारी पूरी अलमारी भरी पड़ी है, पिज़्ज़ा को और बाकी बच्चों को क्यों दिला दिया था? फिर बाकी बच्चों में इन सब चीज़ों में जब अगर तुम किसी को गिफ्ट कर रहे हो तो किसी चीज़ के लिए तो कर रहे हो, तो कम से कम सिखाने के लिए तुम्हें ये दिखाना चाहिए था कि देखो इसने कितने अच्छे से वेल मैनेज करके ये सारी चीज़ें वेल मैनर्स के साथ ये सब चीज़ें आगे की है, तो उसका इनाम मिला है, तो उन बच्चों को इस चीज़ से कुछ सीखने को मिलता। अब उसने तो मैनर्स दिखा दिए तो आपने गिफ्ट दिला दिया, बिना मैनर्स के बाकियों को वैसे दिला दिया, तो फिर वो कब सीख पाएंगे, उन्हें मौका कब मिलेगा सीखने का या अपने आप को करेक्ट करने का। और वो जनाब टू पॉइंट ओ भाई साहब कितने सारे कपड़े कॉली में भर कर लेकर आया है। बस उसको तो ये चाहिए कि एक बार बस मुझे कोई शॉपिंग पे ले जाए तो मैं मॉल खाली कर दूँ, सारे कपड़े ले लूँ, सारे शूज़ ले लूँ, जितना हो सके उतना सामान बटोर लूँ। अपनी लग्जीरियस गाड़ी में खुद गई हैं जनाब और मैडम दोनों, लेकिन ना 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 बच्चों को नहीं बिठा सकते। बच्चों को किस में भेजा है? चालू अप्पी की गाड़ी में। भाई नहीं, क्योंकि लग्जीरियस गाड़ी में तो सिर्फ मेरे को बैठने का हक है और मेरी मम्मी को बैठने का हक है और जनाब को बैठने का हक है। मैडम नहीं बिठाती किसी को, पिछली सीट पे जगह होती है लेकिन बिठाती नहीं है किसी को भी। तो अलग से साइड से गाड़ी जा रही है चालू अप्पी की गाड़ी में और उसमें बैठकर बच्चे जा रहे हैं। और अगर हम जियो मॉल ना आए तो हमारी आउटिंग ही नहीं होती है, तो है ना, है ना रूबेबी, है ना। और भाई रूबेबी को बेचारे को कुछ भी नहीं पता कि तुम उसे कहाँ ले जा रहे हो, कहाँ उठा रहे हो, कहाँ बिठा रहे हो और कौन सा मुझे कितनी बार नंगा शूट करके दिखा रहे हो। मैडम ने चाय गिरा के कहा है चलो दूसरी चाय ले आओ भरम दादा से, तो कहती लेकिन यहाँ से मत लिखाना, ये अच्छी नहीं थी क्योंकि सिप मार ली थी। तो वो कह रही है अच्छा तो तुमने इसलिए गिरा दी वो क्योंकि अच्छी चाय नहीं थी। बचकानी हरकत तो देखो, कहते हैं जो चाय गिरी पड़ी है ना टोस्ट लो, उसमें डुबाओ और खा लो। वाह, बस तुमसे यही उम्मीद की जा सकती थी मैन चाइल्ड से, और क्या ही उम्मीद कर सकते हैं। और उसके बाद चालू अपी की तरह से और बाकी लोगों की तरह से घर आए और जो शॉपिंग करके लेकर आए उसको शूट ना करे, उसको दिखाए ना, तो व्लॉग कैसे कंप्लीट हो सकता है? ना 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 ना। फिर घर आते हैं, फिर सबको जो है नीचे बाकायदा कपड़ा बिछाया जाता है, फिर सबके एक एक ड्रेस खोल खोल के दिखाए जाते हैं कि देखो हमने सहर को कितने कपड़े दिलाए, हमने पिज़्ज़ा को कितने कपड़े दिलाए, हमने फारा को कितने कपड़े दिलाए, जनाब टू पॉइंट कितने लेकर आए, फिर अपनी अपनी चप्पलें लेकर आए, तो वो सारे कपड़े खोल खोल के दिखाए गए हैं। तो वो तो दिखाना ज़रूरी है, नहीं तो पब्लिक को यकीन थोड़ी ना होता। पब्लिक तो अंधी है, पब्लिक तो देख ही नहीं रही थी कि तुम उन्हें कपड़े ही दिलाने के लिए गए थे वहाँ पर और क्या क्या उठाया उन्होंने। जाते जाते जनाब ने ये और बता दिया कि चालू अपी का जो टास्क है वो अभी बाकी है, तो उसको भी इसी तरह से शॉपिंग कराने, यानी कि एक दिन और अभी लेकर जाएंगे और इसी तरह से वहाँ पर ये सारी चीज़ें करेंगे। और देखने वाली बात यह है कि भाग भाग के चालू अपी कितना जो मॉल है वो बटोर के लेकर आती है और अपने झोले में कितना सामान डाल पाती है। चलो वो तो जैसे वक्त आएगा, जब आएगा तब हम भी बताएंगे। आपको ये video कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइए और आपके क्या पॉइंट ऑफ व्यू है वो भी हमारे साथ शेयर कीजिएगा। मैंने कोई पॉइंट मिस कर दिया प्लीज़ वो भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। video पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए तो subscribe जरूर कीजिएगा। मिलती हूँ एक और अच्छी सी video के साथ। टिल then bye bye, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।